करवा चौट का तेवहार बस आने ही वाला है, ऐसे में सब को एक किरियोसिटी होती है, कि अच्छी महंदी कहां से लगवाए, ऐसी महंदी जो आपके हाथों को खराब ना करें, और ग्यानिक हो, और आपके हाथों पर कुप्तूरत भी लगे, लॉंग लास्टिंग हो, तो चल आज हम आपको लेके जाएंगे धिल्ली NCR की कुछ ऐसी जगाओं पर जहां के महंदी कर देगी आपको डव, तो हमारी नाम रभी है, हमारी शौप का नाम रभी महंदी वाला है, और हम यहां पर 12 साल से करीब-करीब मेहंदी लगा रहे हैं, तो हमारी यहां पर करवाश उत कि असद्ड ली माना जाता है, तो इसके लिए बहुत अच्छी महंदी लगती है सारे लेटेस्टी अरे डिजायन होते है जिसमें कि तिपिकल म्हानी होता है, म्हानी श्टैल में जो लगाते हैं मेहनी और अड़ेविक जैसा वि आपको कोई डिजाइन चीह होता है तो वो वो सारा चीज हम लगा के देते हैं एवरी यर में यहीं मेहंदी लग पाती हूँ, I think it's the best mehendi वाला in Delhi NCR, यह आपको, the designs जो आप चाहते हैं वो आपको देते हैं, the best price. बहुत संदर मेंदी लगा रहे हैं, और मैं यहाँ पर आती हूँ, मैं पहले confused हो रही थी कि मैं खहाँ जाओ, भया इतकी संदर मेंदी लगा रहे थी, तो मैं यहीं बैठ गी. पिछले कई सालों से इनके पास आरही हूँ मेंदी करवाने, चाहे करवा जौत हो, चाहे दिवाली हो, चाहे दिवाली हो, पिका के लिए, या राखी के लिए, मेरे घर पे भी कोई function होता है, तो मैं यह नी पो call करती हूँ. मेरा first करवा जौत है, मुझे महंदी लगाने का वैसी चौंखनी है, लेकिन मैंने दो हफते निकाल के जो design लगाया है, वो usually मुझे कोई लगाने के लहां करनी रहा था, and specially मेरे reasonable prices पे, तो भाहिया बहुत अच्छे हैं, इन्हों बहुत अच्छी महंदी लगा दिया मुझे, और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, हमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनुज कुमार है, मैं पिछले 30 साल से, तिल लगनागर मेन मार्कित में, बावाजी और देजाभू की शौप के सामने मेहंदी का काम कर रहा हूं, और हमारा जो ये वार्क है, ओल ओवर इंडिया में ह हमारी टीम हर सिटी में है, तैं यहीं से महंदी लगवाती है, और सुनील भाया की महंदी बहुत अच्छी होती है, इनका कलर और डिजाइन बहुत उनीक होता है, हम इस भाया से बहुत सालों से महंदी लगवाते हैं, 10 years हो गया है, और यहां की महंदी बहुत स्पेशल है, जी मेरे नाम सुनील कुमार, सुनील कुमार है, एक महंदी आर्टिस्ट और परफेशनल इस काम को मैं 20 साल से काम कर रहा हूँ, और यहां पर हर परकार की महंदी लगाते हैं, और हर कारवा चोथ पे काफी लोग यहां से बड़े भिलवाल होती है, बहुत लोग आते हैं, औ कोई केमिकल नहीं है, कोई नुक्सान नहीं है हाथों पर लगाने से, और यहां पर काफी मतलब भीड़ होती है, और काफी लोग यहां से महंदी सीख के अपना दुकान भी खोल रखे हैं,